नमस्कार दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ कढ़ाई पनीर। कढ़ाई पनीर मटर पनीर की तरह ही पनीर की एक authentic रेसिपी है और बिना किसी ताम झाम के आसानी से बन भी जाती है। इस सब्जी को बनाने के तीन स्टेप हैं, तो पहले हम फर्स्ट स्टेप में चलते हैं। इसका मसाला तैयार करेंगे। कढ़ाई को गैस पे चढ़ा देंगे और उसमें दो टेबल स्पून साबुत धनिया, दो टेबल स्पून सौंफ, एक टेबल स्पून जीरा और आठ से दस काली मिर्च ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को डेढ़ से दो मिनट तक सौते करेंगे। मसालों को भून लिया है, इसमें से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, तो इसमें दो खड़ी लाल मिर्च ऐड करेंगे और अब गैस ऑफ कर देंगे। मसाले जब ठंडे हो जाएंगे तब इन्हें पीस लेंगे। मसालों को पीस लिया है, इन्हें इस तरीके से दरदरा ही पीसना है। अब हम अपने सेकंड स्टेप में चलते हैं। तो मैंने वापस उसी कढ़ाई को गैस पे चढ़ाकर उसमें एक टेबल स्पून refined oil डाला है और butter डाला है। अब हम सब्जियों को सौते करेंगे, तो इन दोनों चीज़ों को गर्म कर लेंगे। आप butter और तेल की जगह घी भी ले सकते हैं। तेल के गर्म होते ही इसमें पनीर ऐड करेंगे। ये 200 ग्राम पनीर है जिसे मैंने स्क्वायर में काट लिया है और अब इसी टाइम पे इसमें हम बाकी की सब्जी भी डाल देंगे। तो यहाँ मैंने दो शिमला मिर्च, दो टमाटर और दो प्याज लिए हैं और इन सबको हम मैंने स्क्वायर शेप में काटा है। और अब इन सब्जियों को और पनीर को बहुत ज़्यादा नहीं, केवल दो से तीन मिनट तक सौते करना है। इस टाइम पे इसमें कुछ सूखे मसाले भी ऐड करेंगे। तो एक टीस्पून हल्दी पाउडर, आधा टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च और थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अब हल्के हाथों से पनीर और सब्जियों को मसालों से कोट कर लेंगे। सब्जियों को भून लिया है, तब इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे। सब्जियां रेडी हैं, तब हम अपने थर्ड और लास्ट स्टेप में चलते हैं। अब कढ़ाई को वापस क्लीन करके गैस पे चढ़ा दिया है और उसमें दो टेबल स्पून refined oil डाला है और butter डाला है। अब इसमें एक टीस्पून जीरा डालेंगे, आठ से दस लहसुन चॉप करके डाले हैं, थोड़ी सी अदरक और एक हरी मिर्च बारीक काट के डालेंगे, एक खड़ी लाल मिर्च डालेंगे। अब सारी चीज़ों को डेढ़ से दो मिनट तक सौते करेंगे जिससे लहसुन और अदरक थोड़ी सी पक जाए। अब इसमें प्याज ऐड करेंगे। तो मैंने दो प्याज को चॉप करके डाला है। अब प्याज को भी हल्का ब्राउन कर लेंगे। प्याज के ब्राउन होते ही इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ दो टमाटर को ग्राइंड कर लिया है, आप चाहें तो टमाटर को चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब इसमें आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ टेबल स्पून धनिया पाउडर और बिल्कुल जरा सा नमक ऐड करेंगे क्योंकि हमने सब्जियों को सौते करते समय भी नमक डाला था। अब इसमें हमने जो कढ़ाई पनीर के लिए मसाला तैयार किया है उसे डाल देंगे। तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून मसाला ऐड कर रही हूँ। मसालों को दो मिनट तक भुनेंगे और कढ़ाई को तीन से चार मिनट के लिए कवर कर देंगे। चार मिनट हो गए हैं तो ढक्कन हटा देंगे। मसाले अच्छे से भुन गए हैं और इनका तेल भी अलग हो गया है। तो इस टाइम पे इसमें एक टेबल स्पून कसूरी मेथी क्रश करके डालेंगे और मसाले काफ़ी सूखे लग रहे हैं तो मैंने आधा कप इसमें पानी डाला है जिससे ये जल ना जाए। अब ग्रेवी को डेढ़ से दो मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। ग्रेवी पक गई है तो अब इसमें हम पनीर के साथ ये सब्जियां ऐड कर देंगे। कढ़ाई पनीर रेडी है तो अब इसमें हम लास्ट टच देंगे। इसमें मलाई ऐड करेंगे तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून दूध की मलाई फेंट के डाल रही हूँ। आप इसकी जगह क्रीम भी डाल सकते हैं या चाहें तो ये दोनों चीज़ें स्किप कर सकते हैं। अब सब्जी को दो मिनट और पकाएंगे और इसमें थोड़ी सी हरी धनिया और अदरक के लच्छे डालकर गैस ऑफ कर देंगे। कढ़ाई पनीर सर्व करने के लिए रेडी है। आप कढ़ाई पनीर के साथ नान या लच्छा पराठा कुछ भी बना सकते हैं। इसके साथ तो सिंपल रोटी भी बहुत अच्छी लगती है। और ये कढ़ाई पनीर मैंने अपने बेटे की फरमाइश पे बनाई है। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।